नमस्कार साथियों, कैसे हो? कैसी चल रही है बच्चों पढ़ाई आपकी? उम्मीद है कि आप लगे हुए हैं और चलिए जी मैं भी आपके साथ लगी हुई हूँ। इसी में हम इस एक प्रश्नोत्तर सीरीज हमने कल शुरू की थी, जिसमें हमारे बहुत सारे जो देखने वाले हैं उन्होंने कहा था कि बिल्कुल चलाओ मैडम, ये बड़ी लाभदायक है। हमारे कुछ मित्रों ने कहा कि पहले से जो है ना हाईलाइट मत करो। देखिए ये जो पहले से हाईलाइट हुई हुई है पीडीएफ मैंने भी कहीं से उठाई है, तो इसलिए इसको तो मैं नहीं मिटा सकती, लेकिन मैं पूरा एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ और उम्मीद है कि आपको इससे फ़ायदा होगा। तो चलिए जी चलते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर पचास तक हमने कल कर लिए थे। आज हमारा दूसरा लेक्चर और प्रश्न नंबर इक्यावन है शुरू। देख लेते हैं इसको क्या दिया हुआ इसमें। इससे पहले हम आगे बढ़े, जल्दी सी लाइक करो और अपने दोस्त मित्रों को सबको शेयर करवा दो ताकि वो भी इसको देखे। शेयर करो फटाफट और लाइक करो और चलिए जो नए बंधु जुड़े हैं वो सब्सक्राइब करें। चलो जी, ये सिर्फ पचास परसेंट नहीं है, पचास में पता नहीं ये डेढ़ सौ है क्या दो सौ है कि कितने हैं, जितने मैक्सिमम बनते हैं मैं आपको करवाती हूँ, इसलिए इनको ध्यान से करिए। प्रश्न नंबर इक्यावन है, उदय प्रकाश द्वारा रचित कौन सी कहानी नहीं है? यानी कि इसमें बाकी तो सारी कहानी कहानी नहीं है, बाकी तो सारी कहानी उदय प्रकाश जी की है और उसमें एक कहानी ऐसी है जो इनकी नहीं है। कौन सी है? तिरछी तिरिछ उन्हीं की है, पालगोमरा का स्कूटर उन्हीं की है, पोली आंधी नहीं है, दरियाई घोड़ा भी उन्हीं की है। तो इसका उत्तर हमारा सी रहेगा, जैसा कि इसमें दे भी रखा है आपका सी, पीली आंधी इनकी रचना नहीं है, उदय प्रकाश जी की कहानी नहीं है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अब फणीश्वरनाथ रेणु को तो हमने कई बार पढ़ लिया, मैंने एनसीईआरटी के जो नोट्स करवाए हैं उनमें फणीश्वरनाथ जी दो तीन बार आए हैं और मैंने बार बार आपको ये कहा है कि इनको छोड़ना मत, इनको जितना भी आप इनका कर सको मैक्सिमम कर लो। अभी इन्होंने फणीश्वरनाथ रेणु ने बहुत सारी कहानियाँ लिखी है और उन्हीं में से यहाँ पूछी गई है रेणु की कौन सी कहानी है। इनमें से चार कहानी दी गई है, तो तीन उनकी नहीं है और, और एक उनकी है। तो पहली हम रस प्रिया, दूसरी रस आखेटक, तीसरी रसिक प्रिया और चौथी जो है ना प्रिया नीलकंठी। अब इनमें से रस प्रिया जो कहानी है वो फणीश्वरनाथ रेणु जी की है, यानी कि ए उत्तर आएगा इसका बावनवे का ए। उसके बाद अगला ले लीजिए तिरपनवा प्रश्न हमारा। तिरपनवा प्रश्न क्या कह रहा है देख लेते हैं। संप्रदाय बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये बहुत ही ध्यान से करना आपने, ये बहुत बार पूछा जाता है हमारा ये वाला प्रश्न कि या तो नहीं पूछ, ये पूछ लिया जाता है कि सांप्रदायिकता पर आधारित लिखा गया उपन्यास कौन सा है, या तो ये पूछ लिया जाता है, या ये तीन चार उपन्यास देके ये पूछ लिया जाता है कि कौन सा उपन्यास भारत पाक विभाजन पर आधारित है, या यूं पूछ लिया जाता है कि भीष्म साहनी का उपन्यास इनमें से कौन सा है। तो ये देखिए आप, तमस उपन्यास है ये जो सांप्रदायिकता पर आधारित है, जो भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था उस समय की त्रासदी इसमें दिखाई गई है। और ये अगला जो है ग्रामीण परिवेश से संबंधित है हमारा ये बलचनमा। और उसके बाद ये अपने अपने अजनबी, ये भी कुछ इसी प्रकार का बूंद और सागर जो है एक गाँव की और शहर की कहानी है। उसके बाद जो है ना अगला तो चौवनवा प्रश्न देख लेते हैं हम, इसमें क्या है। निम्न में कौन उपन्यास एवं उपन्यासकार का युगम सही नहीं है, यानी कि जो जोड़ा बनाया गया है इसमें एक सही नहीं है। महाभोज मन्नू भंडारी का, बिल्कुल आपने पढ़ा भी होगा, एम ए के सिलेबस में था हमारा महाभोज। आवा पर फिल्म बन चुकी है, बहुत अच्छी फिल्म बनी है, पंजाबी फिल्म थी आवा। चित्रा मुदगल का है, बहुत ही चर्चित उपन्यास रहा इनका ये। तमस राज़ी सेठ का है, तत्सम सॉरी तमस तो भीष्म साहनी का है, तत्सम है, तत्सम राज़ी सेठ का है। और मुझे सूरज चाहिए, अब ये जो है यहाँ पर चौवनवा प्रश्न हमारा, ये क्या है, ये युगम सही नहीं है, यानी कि डी ऑप्शन है इसका। अब मुझे सूरज चाहिए किसकी रचना है, ये सूरज प्रकाश जी की रचना, सुरेंद्र वर्मा की नहीं है। किसकी है, सूरज प्रकाश की, ठीक है। उसके बाद अगला ले लीजिए पचपनवा, पहला गिरमिटिया उपन्यास विशेषकर किस पर केंद्रित है? पहला गिरमिटिया उपन्यास जो है वो किस पर केंद्रित है? वो महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित है, महात्मा गांधी के जीवन के बारे में बताया गया है इसमें। चलिए जी अगला देख लेते हैं हम, अगला प्रश्न क्या कहता है, दुखम सुखम उपन्यास की लेखिका का नाम बताइए। आधुनिक लेखिका हमारी जो आजकल के वर्तमान के धरातल पर खड़ी होकर उपन्यास लिखे उन्होंने बहुत सारे, तो ये जो है पहला ममता कालिया इसकी लेखिका है, सी ऑप्शन आएगा, दुखम सुखम। उसके बाद है पहले देखिए जो आधुनिक उपन्यासकार या आधुनिक लेखक है उनकी कई बार रचनाएं पूछी जाती है पेपरों में। पाप और पुण्य के चिरंतन नैतिक नैतिक प्रश्न को किस उपन्यास में प्रस्तुत किया गया है? पाप और पुण्य के जो है ना, पाप और पुण्य पे मनन करके एक नैतिकता का प्रश्न उठाया गया है और वो उपन्यास है चित्रलेखा, बी ऑप्शन इसका है। और ये चित्रलेखा जो उपन्यास है इसके लेखक है भगवती शरण, और इस पर जो है ना दो बार फिल्म बन चुकी है, एक बार 1941 में बनी थी और एक बार फिर उन्नीस में फिल्म बनी, दो बार जो है ना हिंदी फिल्म बन चुकी चित्रलेखा पर, तो इसको ध्यान रखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारा। उसके बाद अगला देख लीजिए, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट उपन्यास है, अगला कई बार आता है ये, यह पथ बंधुता बंधु था, इनका जो है ए नरेश मेहता, प्रभाकर माचवे, भैरव प्रसाद गुप्त, रांगेय राघव। तो नरेश मेहता का जो है ये ए ऑप्शन आएगा इसका, नरेश मेहता का ये उपन्यास है, यह पथबंधु था, काफ़ी चर्चित उपन्यास रहा इनका, क्योंकि नरेश मेहता ने इससे पहले एक उपन्यास लिखा था जो काफ़ी विवादों में रहा था। उसके बाद जो है यह पथबंधु था, ये भी काफ़ी चर्चित उपन्यास रहा उनका। उसके बाद अगला उपन्यास है हमारा नटों के जीवन पर। ये देखिए दोस्तों, ये अगला जो प्रश्न है हमारा फिफ्टी नाइन, नटों के जीवन संघर्ष का उल्लेख किस उपन्यास में किया गया है? कब तक पुकारू जो है ये है उपन्यास हमारा रांगेय राघव का। इस उपन्यास में बंजारों के जीवन पर बताया गया है और इस पर एक नाटक सीरीज भी बन चुकी है जिसमें जो है वो पंकज कपूर जो है शाहिद कपूर के पिता, वो मुख्य भूमिका में थे और वो नाटक बना था और काफ़ी पसंद किया गया था, दूरदर्शन पे आता था, कब तक पुकारूं है ये बंजारों के जीवन पर आधारित। ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है पेपर में, कई बार रिपीट हो जाता है ये, तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप ध्यान से देखोगे। उसके बाद अगला है हमारा सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की नाट्य कृति का नाम बताइए। तिलचट्टा शुतुरमुर्ग, अंधों का हाथी, बकरी। बकरी जो है उनका नाटक है। अब बकरी जो है कहानी भी है जो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने लिखी थी, लेकिन इनकी जो है बकरी नाटक है, डी नाटक सर्वेश्वर दयाल का। उसके बाद अगला देख लीजिए, भक्ति आंदोलन भारतीय चिंत भक्ति आंदोलन भारतीय चिंताधारा का सर्वाधिक विकास है, यह कथन किसका है? भारतीय चिंताधारा का, यानी कि भारतीय चिंतन मनन का भक्ति आंदोलन सबसे ज़्यादा विकास करती है, यह कथन आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। हमारे जो बहुत बड़े समीक्षक आलोचक हुए हैं, उन्होंने जब भक्ति काल को जो है जॉर्ज ग्रियर्सन जैसे लोगों ने भक्ति काल को स्वर्ण युग कहा, तो उस पर बहुत सारा विश्लेषण हुआ और यह पंक्ति उन्होंने कही आचार्य हजारी प्रसाद हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, दूसरी परंपरा की खोज किस विधा की रचना है? ये भी आ जाता है कई बार। बासठवां प्रश्न, दूसरी परंपरा की खोज किसकी है? कई बार इसके लेखक का नाम पूछ लिया जाता है और अब तो पूछा है कि ये कौन सी विधा का है, क्या है, या आलोचना है, खोज एवं सर्वेक्षण है, या ये कहानी है, या ललित निबंध है। सबसे पहले तो दूसरी परंपरा की खोज किसकी है हम ये देख लेते हैं। ये हमारी जो है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध है ये, तो इसमें निबंध है तो कौन सा ललित निबंध है ये। इस निबंध में जो हमारे प्राचीन कालिदास जैसे जो कवि है और आधुनिक जो है उनकी तुलना की करके दिखाई गई है, इसमें लालित्यपूर्ण उनका वर्णन है, तो ये ललित निबंध है। उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, सूरज की अंतिम किरण से सूरज की पहली किरण तक, यानी कि सूर्य की अंतिम किरण से लेकर सूर्य की पहली किरण तक यह जो है ना किसकी नाट्यकृति है, यानी कि यह नाटक किसका है। अभी यह नाटक है सुरेंद्र वर्मा का, सुरेंद्र वर्मा ने इस प्रकार के नाटक लिखे हैं, तो यह नाटक सुरेंद्र वर्मा का है, देख लीजिए। अब अगला प्रश्न है हमारा, नाटक के लिए रंगमंच होना चाहिए, रंगमंच के लिए नाटक नहीं है। ये हमारे जो है ना यहाँ पर निशान तो लगा हुआ है जयशंकर प्रसाद, मैं पहले बता देती हूँ और फिर इसको थोड़ा सा हम एक्सप्लेन कर देते हैं। आपने देखा होगा जयशंकर प्रसाद के नाम से जो है ना नाटक का जयशंकर प्रसाद उत्तर, प्रसाद पूर्व और प्रसाद काल, इस प्रकार के नाटकों को आकर के नाटकों का विभाजन किया जाता है। प्रसाद ने जो नाटक लिखे, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी जैसे नाटक लिखे उन्होंने, तो इनके जो नाटक थे अधिकतर ऐतिहासिकता पर थे। और जयशंकर प्रसाद के नाटकों के बारे में, इन्होंने नाटकों के बारे में एक बहुत बड़ा जो है वो प्रारंभिक परिचय भी दिया, नाटक क्या होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, उसी में ये कथन है उनका। तो जयशंकर प्रसाद का मानना था कि नाटक के लिए रंगमंच होना चाहिए, ना कि रंगमंच के लिए नाटक, क्योंकि अक्सर तो यूं कहते थे कि नाटक इस प्रकार होना चाहिए जो रंगमंच पे खेला जाए, नाटककर्ताओं की ये थी बात। अब उनके नाटक इसीलिए रंगमंच की दृष्टि से असफल माने जाते हैं क्योंकि उनके नाटकों में बहुत सारा जो ना तामोझाम है, इतने सारे पात्र है। वो कहते हैं नाटक की नियम, एक जो है ना नियम था कि नाटक में ना कम पात्र होने चाहिए और जो ना ऐसा वातावरण होना चाहिए जिसको आराम से मंच पे दिखाया जा सके। इसी संदर्भ में जयशंकर प्रसाद जी ने ये बात कही थी। तो इसका उत्तर रहेगा हमारा डी, यानी कि नाटक रंगमंच के लिए जो है ना होना, नाटक के लिए रंगमंच होना चाहिए, ना कि रंगमंच के लिए नाटक। इस प्रकार की बात इन्होंने कही थी। उसके बाद मध्यम वर्गीय वर्ग की पारिवारिक समस्या को दर्शाने वाला नाटक कौन है? आधे अधूरे। आधे अधूरे क्या है नाटक? हमने ये भी हमारे एमए के सिलेबस में था। उसमें क्या है, एक व्यक्ति है जो पूरा बनने की कोशिश करता है, वो अपनी पत्नी को छोड़ के दूसरी औरतों में जो है ना अपना पूरापन ढूंढता है और वहाँ उसकी पत्नी जो है महेंद्र, और वो याद आए हो तो आपको पात्र, वो अपनी पत्नी को छोड़कर दूसरी पत्नी औरतों में ढूंढता है और उसकी पत्नी अपने पति को छोड़कर दूसरे पुरुषों में जो है ना अपना पूर्णता को ढूंढती है। तो इस प्रकार का कसमकस है, बाहर से कुछ दिखता है अंदर कुछ दिखता है, इसी प्रकार का नाटक है। मध्यम वर्ग की पारिवारिक समस्या को दिखाता हुआ नाटक है ये हमारा आधे अधूरे। उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, देश देश विभाजन की त्रासदी किस उपन्यास में वर्णित है? अब यहाँ पर देखिए देश विभाजन की बात राग दरबारी, गबन, गबन में, राग दरबारी में भी नहीं है, गबन में भी नहीं है, इन्हीं हथियारों में भी नहीं है। अब यहाँ ये जो ना इन्हीं हथियार है ये तो जो है आज के युवा वर्ग की त्रासदी को दिखाता है, और गबन जो है वो एक आदमी, ये प्रेमचंद जी का है, और इसमें जो एक आदमी अपनी पत्नी को खुश करने के लिए किस प्रकार अपने ही ऑफिस में गबन कर लेता है। और राग दरबारी नाटक जो है ये भी काफ़ी फेमस नाटक है हमारा, लेकिन ये देश विभाजन की त्रासदी पर नहीं, झूठा सच जो है ये हमारा देश विभाजन की त्रासदी पर आधारित नाटक है। उसके बाद देख लीजिए अगला प्रश्न है हमारा चौसठवां प्रश्न, सॉरी सड़सठवां प्रश्न है। इसमें निम्न में से मनोवैज्ञानिक उपन्यास किसे कहा जाता है? अगर आपने उपन्यास के बारे में थोड़ा सा पढ़ा है तो मनोवैज्ञानिक उपन्यासों की श्रेणी में हमारे नाम जो है ना जैनेन्द्र इलाचंद्र जोशी और अज्ञेय का आता है। इन्होंने मनोवैज्ञानिक उपन्यास लिखे। जैनेन्द्र जी ने जो ना महिला प्रधान उपन्यास लिखे हैं, उनको काफ़ी सारे महिलाओं जैसे सुनीता कल्याणी जैसे नाम दिए इन्होंने। इलाचंद्र जोशी ने भी जहाज का पंछी जैसा मनोवैज्ञानिक उपन्यास लिखा है। अज्ञेय ने भी जो है वो इनका उपन्यास भी जो ना मनोवैज्ञानिक उपन्यास है और काफ़ी चर्चित रहे हैं अज्ञेय के उपन्यास भी। तो ये तीनों ही वैज्ञानिक, तीनों ही राइटर जो है ये लेखक मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार कहे जाते हैं। तो ये प्रश्न हमारा बदल गया है, निम्न में से मनोवैज्ञानिक उपन्यास किसे कहा जा सकता है, किसे नहीं आएगा यहाँ पे, तभी हमारा ये प्रश्न पूरा बनेगा और फिर आ जाएगा इसका उत्तर डी, मनोहर श्याम जोशी को नहीं कहा जा सकता क्योंकि मनोहर श्याम जोशी मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार नहीं है, बाकी तीनों मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार हैं। उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से दलित आत्मकथा नहीं है। अपने अपने पिंजरे, जूठन, तिरस्कार, मेरी असफलताएँ। ये देखिए, अपने अपने पिंजरे भी दलितों के बारे में है, जूठन भी दलितों के बारे में है, तिरस्कृत भी, ये भी जो है ना अस्पृश्य समस्या के बारे में है। मेरी असफलताएँ जो है, ये एक आत्मकथा है, ये क्या है, ये दलित आत्मकथा नहीं है, ये एक सामान्य बात है, ये दलितों के बारे में नहीं है, तो ये डी उत्तर इसका आएगा। उसके बाद अगला है हमारा सिक्सटी एट के बाद सिक्सटी नाइन, निम्न में से निम्न में से कौन सा रेखाचित्र विधा में नहीं आता? संस्मरण और रेखाचित्र जो है एक दूसरे के पूरक से माने जाते हैं। अब यहाँ पर बात पूछी गई है रेखाचित्र की। स्मृति की रेखाएं, पुरानी स्मृतियां, क्षण बोले कण मुस्काए, कंठ गुलाब, कठ गुलाब नहीं है, कंठ गुलाब है ये, यानी कि ये इनमें से क्षण बोले कण मुस्काए, ये भी जो न रेखाचित्र है, पुरानी स्मृतियां भी रेखाचित्र है, रेखाएं बोल उठी, इसमें ए आएगा, कंठ गुलाब ये आता है, ये हमारा रेखाचित्र विधा में नहीं आता। उसके बाद है अगला, अल्मोड़े का बाजार किस विधा की रचना है? रिपोर्ताज है ये। ये रिपोर्ताज के बारे में आपने अगर पढ़ा होगा तो थोड़ा सा जानते होंगे। रिपोर्ताज एक रिपोर्ट की तरह होता है और जिस प्रकार जो है ना एक पत्रकार कहीं जाके रिपोर्ट करता है, उसी प्रकार उसी विधा में रिपोर्ताज भी लिखे जाते हैं। तो अल्मोड़े का बाजार, बाजार का जो है वो आंखों देखे हाल का जैसा वर्णन हो, कुछ इस प्रकार का वर्णन है, तो बी आएगा, रिपोर्ताज है ये। उसके बाद अगला हमारा अर्ध कथानक किस, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार आता है अर्ध कथानक जो है वो किस विधा की रचना है। इकहत्तरवां प्रश्न हमारा, ये एक आत्मकथा है अर्ध कथानक, यानी कि सी उत्तर आएगा इसका। उसके बाद अगला है हमारा बहत्तरवां प्रश्न, निम्न में से किस पत्रिका से संबंधित साहित्यकार नहीं है? यानी कि जो पत्रिका है उससे संबंधित नहीं है, एक इसमें ऑप्शन सही नहीं है हमारा। नया ज्ञानोदय रविंद्र कालिया की, पहल ज्ञान रंजन की है, तद्भव अखिलेश की है, दस्तावेज रामचंद्र तिवारी की नहीं है, यानी कि इसका ऑप्शन हमारा रहेगा डी, दस्तावेज ये आएगी, डी ऑप्शन इसका। उसके बाद तिहत्तरवां प्रश्न हमारा, लक्ष्मीपुरा किस विधा की रचना है? लक्ष्मीपुरा भी जो नया यूं कहिए कि हिंदी साहित्य का पहला रिपोर्ताज भी कहते हैं इसको, लक्ष्मीपुरा को, ये रिपोर्ताज है सी। उसके बाद अगला देख लीजिए, वागर्थ पत्रिका कहाँ से निकलती थी? अधिकतर पत्रिकाएं जो है हमारी कोलकाता से निकलने वाली थी, तो वागर्थ भी पत्रिका कोलकाता से ही निकलती थी। उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा पचहत्तरवां, अकाल पुरुष गांधी किसे इस जीवनी की रचना की है? अकाल, आपको पता है गांधी जी के विचारों से ये जितने यहाँ पर लेखक दे रखे हैं उनमें से बहुत प्रभावित थे गांधी जी के विचारों से, और वो लेखक थे हमारे श्री जैनेन्द्र जी। तो ये अकाल पुरुष गांधी इनकी काफ़ी चर्चित रचना थी, ये जीवनी थी गांधी जी के जीवन के बारे में, जैनेन्द्र जी ने लिखी थी, ए आएगा इसका। उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, एक कई बार यूं भी आ जाता है, इन, इन पत्र इनके नाम दे दिए लेखकों के और ये पूछ लिया जाता है इनमें से गांधी जी के जीवन से प्रभावित कौन था, तो जैनेन्द्र आएगा इनमें।
उसके बाद है निम्नलिखित में द्वंद्व समास छाटिए, ये व्याकरण आ गई हमारी। द्वंद्व समास शोकाकुल, शोक से व्याकुल और सर्वोत्तम सबसे उत्तम जो वीर पुरुष वीर है, जो पुरुष कर्मधारी है, पाप और पुण्य यानी कि दिया जाएगा। द्वंद्व पूछा गया है तो द्वंद्व में दोनों पदों की प्रधानता होती है और विग्रह करते हैं तो और तथा अथवा या योजकों जैसा हमारे पास उपलब्ध होते हैं, तो पाप और पुण्य, पाप अथवा पुण्य, पाप या पुण्य, इस प्रकार इसका विग्रह हम करेंगे तो ये हमारा डी आएगा इसका। उसके बाद अगला है सतहत्तरवां प्रश्न, निम्न में से कौन वर्णिक छंद है? ये देखिए मैंने जो है ना वो समास भी करवा रखे हैं बहुत विस्तार पूर्वक। आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाओगे तो वहाँ समास की आपको जो ना वीडियो मिलेगी जिसको बड़े अच्छे से एक्सप्लेन करके समझाया, वहाँ से देख सकते हो। और ये छंद भी मैंने करवा रखे हैं, लगभग आठ दस छंद करवा रखे हैं जो इम्पोर्टेंट है। और छंद की जो ना कुछ नियम बताए गए हैं, अगर आप छंद जानना चाहते हो तो उन नियमों को जरूर याद रखना पड़ेगा, वो सारा विस्तार पूर्वक समझाया हुआ है। तो दोहा, चौपाई और रोला ये तीनों हमारे मात्रिक छंद है। छंद दो प्रकार के होते हैं, एक वर्णिक और एक मात्रिक। तीसरा भी मानते हैं मुक्तक छंद मानते हैं। मूलतः तो दो की बात होती थी, मुक्तक छंद बाद में आया था। और जो ना मुक्तक छंद में दोनों में से कोई भी नियम लागू नहीं होते, इसलिए उसको मुक्तक छंद कहते हैं। तो दोहा जो है हमारा तेरह प्लस ग्यारह यानी कि ये चौबीस मात्राओं का एक चरण होता है। चौपाई सोलह सोलह मात्राओं के चार चरण, सब में सोलह सोलह मात्राएं होती है। और रोला भी जो है ना हमारा दोहा की तरह ही होता है, लेकिन इसमें जो है इसका अंत हमेशा दीर्घ से होता है, बस ये है। वैसे तेरह प्लस ग्यारह होता है। सवैया जो है वो एक ये वर्णिक छंद है, इसमें वर्णों की गणना और गणों की गणना की जाती है, तो इसका ऑप्शन हमारा रहेगा सी। अगर विस्तार पूर्वक देखना है तो ये सारे छंद मैंने छंद करवा रखे हैं और आप मेरे चैनल पे जाके वहाँ वीडियो के माध्यम से इसको और अच्छे से जान पा सकते हो। उसके बाद अगला देखिए परमानंद। तो हमने जो है अभी इसके सतहत्तर प्रश्न कर लिए। उम्मीद है कि आप साथ साथ चल रहे होगे और आपने अभी तक तो लाइक भी कर दिया होगा और आप एक अपने मित्र बंधु जो भी आपके जानकार है जिससे भी इसको फ़ायदा हो उनके पास आपने शेयर भी कर दिया होगा। तो चलिए लाइक का नहीं किया तो जल्दी से लाइक पे जो न दबाइए, क्लिक कीजिए और चलिए आगे बढ़िए। परमानंद शब्द में कौन सा समास है? फिर समास आ गया हमारा परम है जो आनंद। अगर विग्रह करेंगे तो क्या करेंगे? परमानंद का विग्रह करेंगे, परम है जो आनंद। तो परम है जो आनंद यानी कि विशेषता आ गई, आनंद बहुत परम है, तो विशेषता जब आ जाती है तो क्या है इसकी कर्मधारय समास आ जाता है। ठीक है, तो उसके बाद देख लीजिए अगला हमारा प्रश्न क्या कहता है। विभत्स रस का भी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके जो है ना बनाई हुई है वीडियो, वो भी आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हो। सारे रस करवा रखे उसमें ग्यारह, नौ मूल रस है और दो रस बाद में जुड़े थे। वैसे श्रृंगार का ही भाग था वो। किस प्रकार उनके स्थायी भाव होते हैं, अस्थायी भाव क्या है, उनके विभाव कौन से हैं, संचारी भाव कौन से हैं और फिर रस का किस प्रकार हम पहचान सकते हैं, सारा विस्तार पूर्वक बताया हुआ, तो वहां से देख सकते हो आप। विभत्स रस अशोक का जो है स्थायी भाव वो करुण होता है, विस्मय का जो है वो हास्य होता है और जुगुप्सा विभत्स का स्थायी है और अद्भुत जो है रस उसका क्या होता है? विस्मय का भाव होता है। तो ये जो है हमारे अद्भुत रस है, ये विस्मय और शोक, ये रस और स्थायी भाव साथ साथ दे रखे हैं, तो इसका सी आ जाएगा। विभत्स का जुगुप्सा आएगा, स्थायी भाव है। जुगुप्सा क्या होती है? गली सड़ी इच्छा, यानी कि कुछ इस प्रकार का वातावरण जिसमें बहुत ही ज़्यादा जो है वो ग्लानिदायक, घृणादायक जो वातावरण उत्पन्न हो उसको जुगुप्सा कहेंगे हम। उसके बाद अगला देख लीजिए, निम्न में कौन सा अर्थालंकार है? अर्थ हिंदी में दो प्रकार के अलंकार होते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। संस्कृत में तीन प्रकार के, एक उभय अलंकार भी होता है जबकि हिंदी में नहीं होता। अब श्लेष अलंकार तो शब्दा अर्था दोनों में आ जाता है, कई बार शब्दा में आता है, कई बार अर्था में। यमक जो है वो शब्दालंकार है, वक्रोक्ति भी शब्दालंकार है, अनुप्रास शब्दालंकार है। शब्दालंकार कम है, अर्थालंकार ज़्यादा है। रूपक, उत्प्रेक्षा, अनुप्रास, ये सारे अर्थालंकार, क्योंकि जब तक आप इनका अर्थ स्पष्ट नहीं करोगे अलंकार की अनुभूति नहीं होगी, तो ये हमारे है अर्थालंकार, रूपक अर्थालंकार होता है। उसके बाद अगला है वीर रस। ये अलंकार भी मैंने करवा रखे बहुत अच्छे से विस्तार पूर्वक, आप अगर देखना चाहो तो वहां जाके देख सकते हो मेरे यूट्यूब चैनल पे, इसकी वीडियो भी आपको विस्तार पूर्वक वर्णन के साथ मिलेगी। वीर रस का स्थायी भाव क्या है? वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह है। अब जो भयानक रस, जो करुण रस है उसका शोक, भयानक रस का भय और शांत रस का निर्वेद है। उत्साह जो है वो वीर रस का स्थायी भाव है। तो उसके बाद आगे देख लीजिए, समा समरस थे जड़ या चेतन सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती आनंद अखंड घना था। ये पंक्तियां, इस पंक्तियों में कौन सा रस है? समरस थे जड़ या चेतन सुंदर साकार बना था। चेतन और जड़ कोई भी हो, दोनों एक ही बराबर जो है आनंद से भरे हुए थे, सुंदर साकार बना था। और यह जो ना एक सुंदर और साकार सा सपना होता हुआ दिखता, चेतनता एक विलसती आनंद अखंड बना था। सामान्य बातों का जिक्र किया गया है इसमें, और जब सामान्य बातों का जिक्र आता है तो हमारा क्या आता है? शांत रस, निर्वेद का भाव होता है, निर्वेद का भाव होता है तो शांत रस होता है, ये आ जाएगा हमारा। उसके बाद अगला देख लीजिए, रस छांटने के लिए आपको चाहे टूटी फूटी करनी आए, व्याख्या आनी चाहिए तभी रस छांट पाओगे आप, अन्यथा मुश्किल हो जाएगा। पंचवटी शब्द में कौन सा समास है? अब पंचवटी शब्द जिसका प्रथम पद जो है वो क्या होता है? अब समास का मैंने अच्छे से बिल्कुल पहचानने के लिए बहुत अच्छे से वहां पर विस्तार पूर्वक वर्णन किया हुआ है, ताकि आप अच्छे से पहचान पाओ कि समास कैसे पहचानते हैं। तो पंचवटी में इसका जिस समस्त पद का पहला पद जो होता है वो संख्यावाचक होता है, उसको क्या कहते हैं हम? उसको द्विगु समास कहते हैं। अब यहाँ पर पंचवटी अगर विग्रह करें तो समूह या समाहार आता है। अब इसका विग्रह करें तो पांच वटों का समाहार या पांच वटी का समूह है, वट मतलब वृक्षों का, तो इसमें क्या आ जाएगा? सीधी बात है, समाहार की भी बात है, तो हमारा यहाँ पर संख्यावाचक होने के कारण और समाहार इस प्रकार विग्रह बनता है। लेकिन आप ध्यान रखिए, ये द्विगु हो गया। ध्यान रखिए, अगर कोई ऐसी संख्या है जो किसी के लिए रूढ़ हो गई है तो रूढ़ में फिर बहुव्रीहि चला जाता है, फिर हमारा द्विगु समास नहीं आता। जैसे दशानन है, ये एक सामान्य बात नहीं है, दशानन सबके तो होते नहीं, किसी किसी के होते हैं, तो वो मैंने वहां पे बिल्कुल अच्छे से समझाया हुआ, आप वहां से देख सकते हो। उसके बाद आगे देख लीजिए, कि बिनु पग चले सुने बिनु काना। अब इसकी ये रामचरितमानस से पंक्ति है तुलसीदास जी की। कहते हैं भगवान की जब दया होती है तो बिना पंगु भी चलने लगता है और जिसके जो बहरा है उसको भी सुनने लगता है। भगवान की दया ऐसी होती है, श्री राम के बारे में लिखा उन्होंने। तो कहते हैं बिनु पग चले सुते सुने सुते ही नहीं है ये दोस्तों, ये यहाँ पे देखिए ये जो है वो सुनई है, न है ये तय की जगह, सुनई बिनु काना। अब आप यूं बताओ किसी के पैर नहीं है तो वो चल कैसे सकता है और किसी के कान नहीं है तो वो सुन कैसे सकता है। जब कवि काव्य में इस प्रकार की चीज़ों का प्रयोग करता है तो उसको कहते हैं असंगति अलंकार। अब असंगति है यानी कि बिना पैर के चला नहीं जा सकता, तो इसलिए ये हमारा अलंकार कौन सा आ जाएगा, ए आ जाएगा, यानी कि चौरासीवां का ए उत्तर है। उसके बाद अगला प्रश्न देख लीजिए, हमारा पिचासीवां प्रश्न क्या कहता है, निम्न में अर्ध स्वर कहलाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये इसमें कई बार हम पढ़ते पढ़ते छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान नहीं दे पाते और फिर गड़बड़ हो जाती है सारी चीज़ें। तो अब यहाँ पर क्या है हमारे य मैं र ल, अब तीन तो अंत्य य र ल व यानी कि चार अंत्यस्थ होते हैं, तो तीन तो अंत्यस्थ दिए हैं एक अनुनासिक ये नासिक के दे दिया मैं पांचवा वर्ण। तो इसमें पूछा अर्ध स्वर, ये तो व्यंजन, आप कहोगे कि जी ये तो व्यंजन होते हैं, इनको अर्ध स्वर क्यों कहते हैं। लेकिन हिंदी में देखिए कुछ एक दो व्यंजन ऐसे हैं जिनको अर्ध स्वर कहा जाता है। अर्ध स्वर किस आधार पे कहा जाता है, व्यंजन है वैसे तो वो अर्ध स्वर इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब उनका उच्चारण करते हैं तो वायु बिना किसी रुकावट के बाहर निकल जाती है, इसलिए उनको अर्ध स्वर की संज्ञा दी गई है। और ये वर्ण है हमारे य और वह, य वह य व। अगर आप वैसे भी बोलोगे तो भी झटके के साथ एकदम निकलती है बिना बाधा के वायु, तो इसलिए इसका उत्तर वह यहाँ है नहीं, यह है, तो इसका उत्तर यह रहेगा। ठीक है, उसके बाद अगला प्रश्न देख लीजिए, उम्मीद है कि आपको ये समझ आ गया होगा। छियासीवां प्रश्न देख लीजिए, बिहारी हिंदी की बोली का, ये हमारी हिंदी भाषा की वर्गीकरण किया गया है पांच भागों में बोलियों के अनुसार, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी, पहाड़ी और जो है वो शौरसैनी, इस प्रकार करके किया गया है। तो अब देखिए बिहारी हिंदी की बोली शौरसैनी के अनुसार ही किया गया, सॉरी ये चारों, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, बिहारी हिंदी और एक हमारी रहेगी कौन सी रहेगी भाई, एक खड़ी बोली, तो ये सारी रहेगी हमारी। तो इस प्रकार देखिए अब यहाँ पर इसमें बिहारी हिंदी की बोली का नाम क्या है, बिहारी की बोली का नाम मगही, बघेली छत्तीसगढ़ी बुंदेली तो नहीं है, तो ए आ जाएगा छियासी में का हमारा मगही है बिहारी की। ये बोलियों का चैप्टर भी मैंने बहुत अच्छे से करवा रखा, बिल्कुल विस्तार पूर्वक पूरी हिंदी भाषा का विकास समझाया हुआ है। अठारह बोलियों को किस प्रकार वर्गीकृत किया गया है वो सारा कुछ समझा रखा है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। उसके बाद है पश्चिमी हिंदी में कौन बोली है, यानी कि पश्चिमी हिंदी की कौन सी बोली है इसमें, अब पश्चिमी हिंदी की मगही, मैथिली, अवधि ये तो नहीं है, पश्चिमी हिंदी की कन्नौजी है, बी आ जाएगा इसमें। उसके बाद पश्चिमी हिंदी में पांच बोलियां हैं, पूर्वी हिंदी में तीन है, बिहारी में तीन है, पहाड़ी में भी तीन है। उसके बाद अगला देख लीजिए हमारा, राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार आ जाता है प्रथम अध्यक्ष। और यहाँ पर दोनों मिलते जुलते नाम दे रखे हैं, बाग, बाल गंगाधर तिलक मुंशी आयंगर और बाल गंगाधर खेर और काका साहेब कालेलकर। ये सारे लोग जो है वो भाषा संबंधी कोई ना कोई किसी आंदोलन से या किसी आयोग से जुड़े हुए थे, लेकिन राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष का नाम बाल गंगाधर खेर था। सी आएगा इसका ऑप्शन, सी सही है। उसके बाद अगला देख लीजिए नवासीवां प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को संघ की राजभाषा का दर्जा दिया गया है? अब 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा जो है ना स्वीकृत कर लिया गया था। और फिर जो आठवीं अनुसूची के अंदर हमारे तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक के अनुच्छेद है वो सारे भाषाओं से संबंधित है। अलग अलग राज्यों की भाषा किस प्रकार होगी, पहली भाषा कौन सी होगी, दूसरी कौन सी होगी, फलानी ढिमकानी, ऐसे ऐसे करके सारा कुछ विस्तार पूर्वक वर्णन है। अनुसूची आठवीं है और अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक है, ध्यान देना आप। लेकिन जब हिंदी को संघ की राजभाषा का दर्जा दिया गया है वो अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस है, ये आएगा हमारा ए इसका, ठीक है। उसके बाद देखिए अग, अगला है हमारा, ये सारा विस्तार पूर्वक मैंने हिंदी भाषा का विकास जो है उसमें समझाया हुआ है। भाषा की सार्थकता लघुत्तम, सार्थक लघुत्तम इकाई है। यहाँ पर भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई पूछी गई है, ये प्रश्न हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब यहाँ पर सार्थक लघुत्तम इकाई क्या होती है? अगर सार्थक ना आता, मान लो सीधा आता कि भाषा की लघुत्तम इकाई क्या है, तो शायद आप कह देते वर्ण, लेकिन यहाँ सार्थक पूछा, वर्ण सार्थक नहीं होते अपने आप में, सार्थक कौन होता है? शब्द होता है, तो इसलिए ए आएगा यहाँ पे। नब्बे का क्या है? ए है। पद क्या होता है? उसी शब्द को जब हम वाक्य में शामिल कर देते हैं तो पद हो जाता है। जो उनका उच्चारण जो बोलते हैं हम वर्णों को, उनको हम ध्वनि कहते हैं। और वाक्य तो आप जानते ही हो, वाक्य शब्दों का मेल से जो है ना, जिसमें कम से कम एक कर्ता और एक क्रिया जरूर होनी चाहिए हमारा कोई भी वाक्य बनाने के लिए, या एक कर्म और एक क्रिया जरूर होनी चाहिए, तब हमारा वाक्य बन जाता है। तो इस प्रकार जो है अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न हमारा महारा महाप्राण ध्वनियां व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित है? अल्पप्राण और महाप्राण दो प्रकार की ध्वनियां होती है। ये मैंने एक वर्ण का चैप्टर कराया था आपको इसी का व्याकरण का, और उस चैप्टर में मैंने करवाई थी अल्पप्राण महाप्राण घोष है, घोष कौन कौन सी होती है, तो ये उसी के अंतर्गत है, ये देख सकते हो आप विस्तार पूर्वक। दूसरा और चौथा वर्ण जो होता है वो महाप्राण ध्वनियां, जिसमें मतलब ज़्यादा सांस लगती है उसको महाप्राण कहते हैं। पहला, तीसरा और पांचवा अल्प प्राण में आता है, दूसरा और चौथा महाप्राण में आता है, तो सी ऑप्शन रहेगा इसका। उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा बानवेवां प्रश्न, ब्रज भाषा का क्षेत्र कौन सा है, यानी कि ब्रज भाषा कहाँ बोली जाती है? धौलपुर में भी बोली जाती है, मथुरा, आगरा, कौन सा नहीं है, है भाई इसका। अब यहाँ पर सरगुजा जो है ये ब्रज भाषा का क्षेत्र नहीं है, क्योंकि सरगुजा जो है ना छत्तीसगढ़ में पड़ता है, ये छत्तीसगढ़ी बोली जाती है वहाँ पे सरगुजा में, तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ी आ जाएगी इसकी, ये ब्रज भाषा का क्षेत्र नहीं है। उसके बाद अगला देख लीजिए, अहेतुकी का शुद्ध रूप है। अहेतुकी, ये पर आप पढ़ने में ही आपको थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा, अहेतुकी नहीं होता, अहेतुकी होता है। अहेतुकी हई यानी कि बी आएगा। अगर हम उच्चारण ठीक करते हैं तो इसको भी हम सही से पहचान पाएंगे। अहेतुकी जैसे वैदेही होता है, वेदेही नहीं होता, इसी प्रकार ये भी अहेतुकी होता है, अहेतुकी नहीं होता। तो ये हमारा आ जाएगा बी ऑप्शन, इसका सही रहेगा। उसके बाद अगला है, किस शब्द में आ उपसर्ग नहीं है, यानी कि हमारे तीन शब्द ऐसे हैं जो आ उपसर्ग, आ जन्म, आ प्लस जन्म हो गया, आगमन, आ प्लस गमन इसमें भी हो गया, आकर्षण, आ प्लस कर्षक, आकर्षक, ठीक है ये भी, आदरणीय। अगर हम यहाँ से आ निकाल देते हैं और प्लस, ये एक ही तरीका है उपसर्ग को ठीक से जानने का, प्लस अगर देखते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा, दरणीय। दरणीय तो कोई सार्थक शब्द नहीं है, गलत है ये, तो इसलिए हमें पता चल जाता है कि ये उपसर्ग इसमें नहीं है, तो इसका ऑप्शन रहेगा हमारा डी, ठीक है। उसके बाद अगला देख लीजिए, संधि आ गई हमारी, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। संधि मैंने बहुत विस्तार पूर्वक करवाई हुई है, उपसर्ग का चैप्टर भी मैंने डाला हुआ है, उसमें भी मैंने एक्सप्लेन किए हुए कि उपसर्ग कैसे छाटोगे आप, और संधि का तो बहुत ही अच्छे से जो न तीनों संधियों को स्वर व्यंजन और विसर्ग संधि को ट्रिक के साथ बताया हुआ है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। उम्मीद है आपने देखी भी होगी शायद और आपको उससे फायदा हुआ होगा, जिसने नहीं देखी वो देख सकते, क्योंकि संधि के दो तीन प्रश्न आ जाते हैं अक्सर। तो ये जगन्नाथ में कौन सी संधि है, एक व्यंजन संधि है, ये तो ठीक है। व्यंजन बनती कैसे है, व्यंजन में कोई स्वर या व्यंजन मिल जाता है तो बनती है, तो इसको देखें हम जगत प्लस नाथ, ठीक है। तो अब या ना, ये सॉरी नाथ आएगा, थान लिख दिया मैंने, ये नाथ। तो ये तय के बाद यदि पांचवी वर्ण आ जाता है तो तय नय में सामने वाले पांचवें में परिवर्तित है, तो तय नय में बदल गया, तय थ द ध न अपनी ही जाति के पांचवें में बदल जाता है, तो तय अपनी ही जाति का पांचवा कौन सा है, न है, तो इसमें क्या हमारा एक न और आ जाएगा और जगन्नाथ बन गया इस प्रकार। तो इस तरह से जो है ये हमारी व्यंजन संधि बनती है जगन्नाथ। उसके बाद अगला देखिए, उद्योग का संधि क्या होगा, उत प्लस योग, तय जो है इसमें यदि अंत्यस्थ वर्ण मिल जाए या तीसरा चौथा पांच वर्ण मिल जाए तो वो जो है किस में बदल जाता है, दय में बदल जाता है। तो तय जो है वो दय में बदल गया। यहाँ पे उद्योग को यदि आप खोल के लिखोगे तो ऐसे बनेगा उद्योग। तो ये तय जो था, ये ये वाला जो तय है ये इस दय में परिवर्तित हो गया, उद्योग बन गया, तो ए ऑप्शन सही रहेगा इसका। उसके बाद अगला देख लीजिए, निम्न में प्रत्यय रहित शब्द है, यानी कि उसमें प्रत्यय नहीं है। दर्शनीय, अब यहाँ पर जो है दर्शनीय, दर्शन प्लस ये दर्शनीय हो गया। उसके बाद दुर्गुण, अब इसमें दुर प्लस गुण यहाँ पर क्या है, इसमें उप, दुर प्लस गुण, इसमें तो उपसर्ग है, प्रत्यय नहीं है इसमें, तो हमारा बी ऑप्शन रहेगा, ठीक है। भिक्षुक, भिक्षु प्लस क या अक, इसी प्रकार कर्तव्य, इसमें कृत प्लस तव्य, अब यानी कि सब में इनमें वो है, लेकिन इसमें दुर्गुण है, इसमें क्या है, उपसर्ग है, प्रत्यय नहीं है, तो बी ऑप्शन आएगा इसका, ठीक है। उसके बाद अगला देख लीजिए, अथवा व्याकरण की दृष्टि से है, अथवा क्या कहलाएगा, संधि है, उपसर्ग है, अन्वय है या अव्यय है। अब आपने देखा होगा उपसर्ग तो अथवा नहीं होता, अन्वय यानी कि ये तो है ही नहीं, संधि भी नहीं है ये, अथवा एक अव्यय है। अव्यय क्या होते हैं, अव्यय का शाब्दिक अर्थ होता है न वह, यानी कि जो किसी भी रूप में खर्च नहीं होते। तो अथवा एक अव्यय है, आप इसको लिंग वचन पुरुष जाति के अनुसार कहीं भी इस्तेमाल करो, अथवा एज इट इज रहेगा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा, तो इसलिए वह अव्यय कहलाएगा। अथवा क्या है, अव्यय, जैसे धीरे धीरे, मधुर, ये सारे जो है वो अव्यय है। इसी प्रकार ये अथवा भी हमारा अव्यय है। उसके बाद 99 प्रश्न देख लीजिए, निन्यानवा प्रश्न, प्रत्येक का संधि विच्छेद क्या होगा। ये संधि जो है हमने कर रखी है बहुत अच्छे से। अभी इस संधि का देखिए प्रति प्लस एक, ये तो हम इसका है यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ तो निशान तो लगा लेंगे। अब कैसे है यहाँ पर, अब प्रति जो है इसमें से हम ई निकाल देंगे, यहाँ पे हमने छोड़ दिया प्रत, ई जो निकाला था हमने इसमें छोटी ई थी, ई जो यदि ये क्या होता है, ई या ऊ के बाद कोई भिन्न स्वर आ जाए तो ई क्रमशः य में और ऊ व में परिवर्तित हो जाता है। कुछ इस प्रकार की संधि है हमारी, ये स्वर संधि है। तो ई किसमें बदल गया हमारा, ई क्रमशः य में बदलता है, य यानी कि ये बदल गया हमारा ई है, ठीक है। और इसमें क्या मिला हमारा, एक, एक मिला तो हमारा यह पूरा हो गया, और यह में क्या लग गया, ये ए की मात्रा लग गई और ये क हो गया, और पीछे क्या बच रहा है हमारा प्रत, तो प्रत्येक बन गया इस प्रकार। तो ये देख लीजिए इसका प्रति प्लस एक ये आ जाएगा, हमारी स्वर संधि आएगी ये 99 का। उसके बाद अगला है सोवा प्रश्न, हमारा अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ रहे हैं। उम्मीद है कि आपको जो ना आपने लाइक शेयर सब कुछ कर दिया होगा और पेपर भी समझ लिया होगा, बड़े अच्छे से समझ आया होगा आपको। घोटक का तद्भव क्या है, घोटक जो है उसका तद्भव ये है अश्व, तुरंग और घोड़ा, सारे घोड़े के पर्यायवाची दिए गए हैं। घोटक जो है एक तत्सम शब्द है, यानी कि संस्कृत का शब्द है, और इसका जो दूसरा रूप है जो हिंदी में प्रयुक्त होता है उसको हम क्या कहते हैं, घोड़ा कहते हैं।